चलिए, स्टार्ट करते हैं, न्यू चेप्टर है, और चेप्टर का नाम है सर, फाइनल अकाउंट, हमारे एक्जाम में कितने नंबर का आएगा ये, ये 15 मार्क्स का कुश्चन आएगा और सर, इसके अंदर दो तरीके का टॉपिक करेंगे फाइनल अकाउंट बे, एक विद जी एस्टी, एक विद आउट जी एस्टी सबसे पहले final account की हम बात करें तो आपको पता होना चीए final word से ही इसको final account भी बोलते है financial statement वाला account भी बोलते है तो final account का मतलब क्या है basically आप देखो तो हमारे accounting का जो सबसे end process है final का मतलब क्या होता है last जो accounting का हमारा last process है उस पे जो हमें काम करना होता है final account होता है तो अगर accounting का मैं process बता हूँ तो आपने जैसे की सबसे पहले journal सीखा journal के बाद sir आपने क्या सीखा laser laser के बाद आपने सीखा sir trial balance trial balance के बाद आपने सीखा balance sheet that is accounting process यह ना accounts का हमारा process है सबसे पहले हमने journal फिर laser फिर trial balance और फिर balance sheet और balance sheet को बनाने के लिए आपको थोड़ा बहुत 11th class का idea होगा और मैं पहले बता दूँ जो मैं class लूँगा काफी बच्चे science के भी होते हैं तो मैं यह मान के चलूँगा कि आपको कुछ नहीं आता उसके according हम आगे चलेंगे तो balance sheet बनाने balance sheet हमारा तब तक तयार नहीं होता जब तक हमारा profit and loss नहीं बन जाता यानि यह आपस में एक आपस में यह दोनों connected रहते हैं यह चीज़ हमें समझना होगा तो सर यह accounting process है journal, फिर laser, फिर trial balance और then balance sheet यह चीज़े और यह चीज़े आप किताब का भी पता होना चाहिए आप सभी ने अगर book लिया हो तो book के अंदर न जो यह book design होता है basically जो आपका syllabus बनाये जाता है become के अंदर, उनका क्या objective रहता है वो भी पता होना चाहिए arts का बच्चा भी become लेगा science का बच्चा भी become लेगा science का बच्चा same become ले ले कितना भी पढ़ने में intelligent हो लेकिन जब तक basic नहीं पता है तो नहीं कर पाएगा तो हमारे syllabus में journal भी है किताब में आप जब देखोगे तो आपको journal भी मिलेगा आपके syllabus में laser भी मिलने वाला है और आपके syllabus में trial balance भी मिलने वाला है ये वो बच्चों को सीखना जरूरी है जो की बच्चे arts के या science के हैं इसलिए आपके किताब में या जो आपका DU का syllabus है syllabus भी पढ़ोगे तो वहाँ पर भी दे रखा है framework में journal, laser, cashbook और सारी चीज़े आपको देखने को वहाँ पर मिलेगा तो same इस किताब में भी मैं अगर बात करूँ सर तो लगभग लगभग हमारे आठ चेप्टर आठ नहीं बोलेंगे हम साथ इतने साथ चेप्टर जो है वो पूरा ग्यारवी का है सेवन चेप्टर जो starting के आपकी किताब में है वो ग्यारवी का है साथ चेप्टर के बाद जितने भी आपको चेप्टर दिखेंगे इसमें वो सारा आपका graduation बीकॉम के अंदर आएगा तो पहले सेवन चेप्टर में से सिर्फ theory वाला part आपके exam में आएगा और बाकी के चेप्टर में से practical वाला part भी आ सकता है और theory वाला part पढ़ने का तरीका काफी सारे बच्चे क्या करते है साटिंग से पढ़ रहे हैं और पता चला उन्होंने सिर्फ साथ चेप्टर ही exam में तयारी करके गए और बाकी का छोड़ दिया तो उनको दिक्कत हो जाएगी बाकी में से कुछ भी नहीं आने वाला तो इसी तरीके से हमारा जो ये चेप्टर है ना final account आपके किताब में अगर हम देखें मैंने सभी को बोला किताब कौन सा लेना है तो उसी के according चलेंगे final account जो है हमारी इस किताब में और नई book लेना है क्योंकि पुरानी book में बहुत सारी चीज़े changes आ चुकी है ये हमारा 11 chapter number क्या है हमारा 11 तो हर किसी के पास book होना चाहिए book का नाम मैंने पहले ही बता दिया था जी अर्मोंगा तो final account basically क्यों है क्योंकि final stage पे आ गया है जब हम final stage पे आ गया है ताकि हमारा ये clear हो जाए तो हमारा final account की अगर हम बात करें तो final account आने के लिए अगर आपको final account तभी माना जाएगा कि आपको final account आता है जब जब आपको तीन चीजों की knowledge हो जाए जब आपको तीन चीजों की knowledge हो जाए सर किस किस की knowledge चाहिए एक आपको ट्रेडिंग अकाउंट की नॉलेज हो ली चाहिए दूसरा आपको यहाँ पर प्रॉफिट एंड लॉस जिसको पी एंडल बोलते हैं शॉट फॉर्म में मैं पूरा ही लिख देता हूँ जिसको हम कहेंगे प्रॉफिट एंड लॉस प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट और फाइनली लास्ट हमें नॉलेज लेनी पड़ेगी बैलेंश शीट बैलेंश शीट की सर टोटल देखें यह चीजे सीखनी होगी मैं ऐसा नहीं कि देखिए 11th क्लास में आपने फाइनल अकाउंट करा हुआ है अगर मैं कहूं कि 11th क्लास का extension थोड़ा से और मुश से आगे लेके चलो तो फाइदा नहीं है क्योंकि हो सकता है पहले कुछ बच्चों ने पढ़ा हो और ये भी possible है पहले कुछ बच्चों ने पढ़ा ही ना हो तो हम सबसे पहले समझेंगे trading account फिर समझेंगे P&L account और फिर last में balance sheet आज ही समझ लेंगे हम ये trading account समझने के लिए आपको दो चीजों का knowledge होना बहुत ज़रूरी है आप trading account को समझने के लिए दो चीजों की knowledge चाहिए सर क्या पता होना चाहिए trading account बनाने के लिए पहला जो trading account बनाने के लिए होना चाहिए आपको पता होना चाहिए direct expense एक आपको direct expense का पता होना चाहिए trading account सीखने के लिए और साथ के साथ अगर मैं बात करूँ तो direct expense के बाद कुछ हम यहाँ पर basically indirect expense अगर आप दो तरीके के खर्चे को separate करना सीख गए direct expense तो इस account को बनाने में help करेगा और indirect expense इस account को बनाने में help करने वाला है पहले हमें समझना होगा what is the direct expense what is the indirect expense trading account से सर बना के फाइदा क्या है trading account जब भी बनाएंगे तो यहाँ से एक result निकलता है सर और जो result यहाँ से निकलता है उसको बोलते है gross profit या gross profit हो सकता है या फिर और जो यह gross profit या gross loss हुआ न इस gross profit या gross loss को पता है कहां transfer कर देंगे profit and loss में loss हुआ तब भी जाता है और profit हुआ tब भी जाएगा जैसे ही gross profit gross loss पीएडल बना लेगे तो सर पीएडल से हमारा result निकलेगा या तो निकलेगा हमारा net profit या निकलेगा हमारा net loss इस net profit या net loss को हम आगे further लेके जाएगे और वो लेके जाएगे हम balance फाइनली बैलेंस शीट से क्या आंसर आएगा सर बैलेंस शीट से कोई आंसर नहीं आता basically यहाँ पर प्रूब हो जाता है कि हमारा assets is equal to liability होना चाहिए या liability is equal to assets आप बोल सकते हो तो finally एक मजी की बात आपको भी पता है कि इसका आंसर क्या है क्योंकि अगर assets liability आपका match होता है तो ठीक otherwise आपने कहीं न कहीं error किया है 11th class में जितना पढ़ा था वो सारा तो आएगा ही आएगा उसके अलावा भी इसके अंदर extension कुछ advance adjustment है जो कि हम सीखेंगे एक करके टोटल 22 से 25 adjustment रहेगा जो कि हम इसके अंदर करेंगे तब जाके हमारा ये chapter खतम होगा हम पहले सबसे पहले क्या समझेंगे सर पहले हमें समझ लेना चाहिए direct expense और indirect expense में क्या difference है एक बड़े ही छोटे example से हम समझेंगे पहले मेरे हिसाब से clear है आपको chapter में क्या सीखोगे जो बच्चे commerce के हैं उनको तो already पता होगा सर ये तो पहले से करते आए और जो बच्चे नई होंगे जो commerce के नहीं है उनके लिए ये नई बाते हैं तो मैंने जो बता दिया चलिए सर अब हम समझते हैं सर direct expense क्या होता है कुछ एक example लेते हैं बड़े simple सी बात है उस example से लेके चलेंगे अगर मैं example की बात करूँ तो मैं बात करूँ अगर factory की सर मैं बात कर लेता हूँ एक factory की आप ध्यान से सुनिएगा आपको clear हो जाएगा यह हमारा factory है सर factory की बात करें तो factory के अंदर जो काम होता है न वो किसी चीज को manufacture करने का होता है manufacture मतलब तयार करने का हलाकि इस account से पहले भी एक account बनता है जो कि हम सीखेंगे थोड़ा सा हिंट लेंगे जिसे बोलते है manufacturing account जो आपने पहले कभी नहीं देखा है तो हम इसलिए factory से start करते है factory के अंदर क्या होता है कि factory के अंदर कहीं न कहीं से अगर मैं बात करूँ यह factory है तो factory में कहीं न कहीं से समान आता है अगर हम बात करें तो factory के अंदर आएगा और जैसे ही यहां पर माल तयार होगा माल तयार होने के बाद यहां से समान कहीं दूसरी जगह चला जाएगा जिसे हम बोल सकते हैं जहां से माल बिखता है उसको नॉर्मली आप कुछ भी नाम दे दो या नाम दे दो आप शोरूम नाम दे दो या ओफिस नाम दे दो या रिटेल दुकान नाम दे दो कुछ भी नाम दे दो वहाँ पे जाकर बिकता है यानि माल बनेगा यहाँ पे और बिकेगा दूसरी जगह पे सबसे पहली बात सबसे पहली बात जब यहाँ से हम माल खरीदेंगे जब कभी भी यहाँ से हम माल खरीदेंगे तो जो माल फैक्टरी के अंदर आएगा तो इस जो ट्रक है जिस ट्रक पे माल आ रहा होगा इसको देना होगा सर किराया ठीक है इसको देना होगा किराया तेम जब यहां से यहां से बात करें आपका समान जैसे तयार होगा आपने समान इसके अंदर डाला और आप कहां पहुँचा दोगे मान लेते हैं इसको हम office में ले जाओगे ठीक है ना आप कहां ले जाओगे इसको भी जब ले के जाएगा इसको भी देंगे किराया सर दोनों किराये में difference है हिंदी में तो बोलने को एक ही word होता है किराये दिया हमने एक यहां पर बोला जा सकता है समान को लाने का किराया और एक समान को पहुचाने का या भीजने का किराया हो सकता है दोनों तो इस किराये को क्या बोलते हैं सबसे पहले हम वो word देख लेते हैं जब समान आएगा तो इसको हम बोलेंगे पहली वर्ड एक तो होता है carriage जब सरिफ carriage वर्ड का इस्तेमाल किया जाए तो हमेशा समझ रहा है कि समान लाने वाला ही क्राया है या फिर आपको बोला जा सकता है carriage inward inward इसलिए क्योंकि factory के अंदर आपके समान in हो रहा है तो जब factory के अंदर in हो रहा है इसलिए क्या नाम रखा गया carriage inward साथ के साथ कुछ इसके synonyms भी यूज़ किये जाते हैं सर जैसे freight या फिर cottage ये सभी नाम एक ही हैं लेकिन सभी के नाम अलग-अलग हैं लेकिन सभी का मतलब एक ही है क्या नाम है मतलब है और किराया समान को लाने का अब जो ये समान ले जाने का किराया है सर इसको भी यही बोलना है मैं इसको भी बोलेंगे हम carriage फरक ही रहेगा outward सर ये carriage outward इसलिए क्योंकि ये दुकान factory से समान निकल गया तो जब factory से समान निकल जाता है तो उसको हम बोलते हैं outward तो ये हो गया हमारा carriage outward ये समान को ले जाने का खर्चा अब कुछ और भी चर्चा कर लेते हैं जैसे आपको पता है अगर नहीं भी पता तो factory के अंदर lighting भी लगी होती है factory के अंदर देखोगे तो lighting लगी होती है और सर factory के अंदर अगर मैं बिजली की बात करूँ electricity की बात करूँ तो normally factory के अंदर ज्यादा मातरा में electricity इस्तमाल होता है ज्यादा मतलब उहां का power ज्यादा चाहिए voltage high voltage का चाहिए और compared to office के अंदर इतना power consumption नहीं होता तो factory के अंदर हो सकता electricity जो होगा ज्यादा होगा तो electricity को हम बोलेंगे power यानि जहाँ पे ज्यादा voltage का आपका काम आ जाता है न वहाँ पे बिजली के बिलको हम power के नाम से denote कर देते हैं accounts के अंदर जैसे आपके घर के अंदर भी दो socket होते हैं एक जहाँ पे आप प्रेस करते ह या पानी गरम करने के लिए rod वगएरा यूज करते हो उसका switch थोड़ा बड़ा होता है और जहाँ पे आप टीवी वगएरा mobile चार्ज करते हो उसका socket थोड़ा छोटा होता है अगर जिसमें आप टीवी चला रहे हो या mobile चार्ज कर रहे हो उसके अंदर अगर प्रेस वगएर अब ही एक ही word आता है निकल के सर जहाँ पर बिजली ज्यादा ही यूज हो तो factory में ज्यादा होगा तो factory के अंदर अगर बिजली बिल्की बात करें तो वो कौन सी electricity बिल्की बात करें तो उसे किस नाम से जाना जाएगा सर power के नाम से same factory के अंदर कई जगह पर factory के अंदर देखा जाए तो power नहीं होता तो वहाँ पर generator भी यूज किया जाता है आप तो घर में नहीं करते जन्नेटर बगरा यूज बाकि डेली के अंदर तो हमेशा light रहते तो इतनी दिक्कत नहीं है लेकिन गाउं बगरा एरिया में अभी भी generator generator की जगह पर inverter यूज होता है generator भी है कई जगह तो generator जब यूज करते हैं तो generator की टेंशन नहीं है उसके अंदर क्या खर्च होता है डीजल पेट्रोल से नहीं चलता जन्नेटर जन्नेटर किसे चलता है डीजल से या कुछ ऐसे भी equipment वह यूज करते हैं जैसे कोईला वगरा ऐ यानि कोल, तो कोल भी हो सकता है, अब सर बात करते हैं किराय की, यहाँ पे अगर हम बात करें, अगर दो चीज़े हैं यहाँ पे, यह इंडिया है, अगर मैं इंडिया की बात करता हूँ, तो इंडिया के विदिन सिटी समान है तो बड़ी एजीली किराया देके मंगवाए जा सकता है मैं डेली में हूं और मिरको अगर फॉर एक्जांपल नोइडा से समान लगवाना है तो मैं फटा-फट फोन करूं और विदिनithehigh आ जाएगा लेकिन अगर समान मुझे तो महराश्टरा से मंगवाना है तो मुझे क्या लगेगा time लगेगा और महराश्टरा से दूर चले जाए China से मंगवाना है utilized और भी time लगेगा अगर विदिना इंडिया के बाइर से मंगवा लेते हैं तब तो क्या करते हो, कोरियर के थूरू समाना आएगा, ट्रेन से आएगा तो आपको कैसा आएगा, कोरियर, और जब वहाँ पे किराय दिया जाता है, कोरियर ट्रेन वाले को, तो जब ट्रेन से समाना आएगा, तो वहाँ पे एक तरीके का टेक्स कहलो, किराय कहलो दिया जाता है, that is, Octree उसको बोला जाता है Octree Octree भी हमारा एक तरीके का Text कहलो या कहलो किराया जो की हमारा दिया जाता है समान को मंगवाने के लिए लेकिन सर अगर आप इंडिया से बाहर निकल गए तो बाहर निकलने का मतलब आपके उपर बहुत सारे Boundations लगा दिये जाते हैं मैं Simple सी बात करूँ iPhone आप सब जिस से ज़्यादा Connected हो मैं उसी Example की बात करूँगा iPhone की बात करूँ तो iPhone इंडिया के अंदर भले ही एक लाग प्लस है लेकिन और अदर कंट्री में ये सस्ता है कई कंट्री में महगा भी है मैं दुबई की बात करूँ तो वहाँ पर compare to India सस्ता मिल जाता है आपको iPhone अब iPhone दुबई के अंदर 80,000 का और यहाँ पर मान लेते हैं आपका 1,00,000 का बिक्रा है तो difference कितने का आगे 20,000 तो हम ऐसा क्यों ना करें कि iPhone बहुत सारा यहाँ पर खरीद के लिया है दुबई से और यहाँ बेचने लग जाए तो government कहता है अगर ऐसा करोगे तो फिर दिक्कत हो जाएगी government कहता है आप जब कभी भी बाहर से कोई समान इंडिया में लेके आओगे कोई भी समान आप बाहर से लेके आते हो इंडिया के अंदर तो ऐसे situation में उपर आ लोगे नीचे फर्स प्रोर पर पूछ लो तो ओक्ट्री या टेक्स की किराएगी मैं बात कर रहा था ओक्ट्री या टेक्स सरी अगर आप इंडिया के बाहर से समान मंगवाते हो तो वहाँ पे एक special text भी देना पड़ता है special text क्या होता है सर special text की हम बात करें तो वहाँ पे हमें देना पड़ता है क्या सर हमें देना पड़ता है वहाँ पे excise और custom duty याद रखना ये word excise और custom duty सर excise duty या custom duty होते हैं दो तरीके के अगर excise duty की बात करें, यहां से आप जब लाओगे, तो एक परकार का ये क्या है, सरकार को दोगे text, और उस text को लगाने के बाद भारत के अंदर समान आता है, और वो समान थोड़ा महंगा होके फिर बन जाता है हमारा, तो यानि सर हमारा factory में समान लाने के लिए एक और text बन सकता है, और एक हो सकता है custom duty, मैंने simple एक लिख दिया क्या, custom duty, अब इसके बाद बात करें, factory के अंदर क्या हो सकता है सर, factory के अंदर हमारा light हो सकता है, तो यहां जो factory, office, sorry, office के अंदर जो light होगा, यहां पे power का use नहीं होगा, यहां पे electricity, bill का इस्तमाल होने वाला है, यहां प क्या हो सकता है सर, यहां पे भी मजदूर काम करेंगे, यहां पे मजदूर काम करने वाले हैं, सर जो यहां पे मजदूर काम करेंगे ना, उनका जो nature होगा, maximum का, वो ऐसे मजदूर होते हैं, आपने कई बार मजदूर की बात करो, तो factory में जो area में काम करते हैं, तो वो दो त उनका दिमाग से काम नहीं कर रहे हो उनका काम क्या है hard working जादा है आप सभी accountant बनोगे तो आपका महनत वाला काम नहीं है आपका mind ज्यादा ठकेगा तो factory के अंदर ज्यादा से ज्यादा आपका काम वो होता है जो कि दिहारी तोड से दिया जाता है तो यहां पर जब लोगों को तनका दिया जाएगा तो उसको बोला जाएगा wages उसको बोला जाएगा जब factory के अंदर तनका दिया जाएगा तो उसको बोला जाएगा wages तो क्या sir factory के अंदर ऐसा कोई होगा ही नहीं जो कि दिमाग से काम करता हो सभी physical नहीं factory के अंदर भी manager होगा factory के अंदर भी accountant होगा senior सर यहाँ पे जो दूसरा होगा ना जो फैक्टरी के अंदर जो आपका work कर रहा है दिमाग से तो ऐसे situation में हम यहाँ पे common नाम दे देंगे सर नाम दे देंगे wages एंड यानि सर मजदूरी के लिए wages और जो काम अच्छे तरीके से कर रहा है कम्प्यूटर पे काम कर रहा है टाई वगरे लगा के काम कर रहा है उसके लिए क्या word आगया है salary तो यहाँ पे word क्या आगया सर wages और salary सेम बात करें यहाँ पे भी कुछ ना कुछ लोग काम कर रहे होंगे और ज्यादतर office में जो काम करते है न वो ज्यादतर से ज्यादा क्या होता है customer relationship बनाना वगरा होता है जो customer से बात करते है तो उसों देखोगे तो वो मेहनत वाला काम कम होता है तो यहाँ पे जो दिया जाता है न इन worker को वो होता है salary लेकिन यहाँ पे भी कुछ मजदूर तो काम करते हैं यह सर लोडिंग अनलोडिंग का कुछ तो यहाँ पे अगर दूसरा काम हो रहा होगा तो हम बोल देंगे salary and wages तो सर यहाँ पे देखिया अगर पहले word लग गया wages और salary तो इसका मतलब वो कहाँ पे खर्चा हो रहा होगा अगर word आ गया salary and तो कहाँ पे खर्च हो रहा होगा office के अंदर खर्चा हो रहा होगा sir office में भी और बहुत सारे खर्चे होते हैं बहुत सारे खर्चे जैसे मैं बात करूँ sweeper का यह journal expense बोल लूँ आपको basically यह tentative लेना है कि जितने खर्चे हमारे factory के अंदर होते हैं न यह सारे खर्चे जो factory के अंदर होगे that is called direct expense और sir direct expense की बात करूँ तो कहां से related होगा हमेशा ट्रेडिंग से अब मैं खर्चे की बात करूँगा जैसे कि मैंने कहा carriage सिर्फ carriage word का इस्तमाल किया तो carriage कहां पे हो रहा होगा खर्चा और factory का खर्चा किस से related है ट्रेडिंग अगर मैं कहूं carriage बताओ कहां जाएगा दो अकाउंट आपके सामने पी एंडल और ट्रेडिंग तो कहां जाएगा ये ट्रेडिंग में ऐसे मैंने बोला औक्ट्री कहां जाएगा आपका ट्रेडिंग में क्योंकि किस से related है औक्ट्री फैक्ट्री ऐसे ही मैं बोलू चला जाता है ये ओफिस में यहां जितने भी खर्चे होंगे ओफिस में यानि फैक्ट्री के गेट से निकलने के बाद जितने भी खर्चे हैं वो सारे indirect expense है वो सारा वो सारा कौन सा expense माना जाएगा आपका indirect expense मैंने कहा यहां पे for example मैं बात करता हूँ power की तो power कहां use हो रहा ह तो ट्रेडिंग में जाएगा अगर मैं electricity की बात करूँ तो कहां use हो रहा है ओफिस में use हो रहा है तो इस तरीके से एक तो हमें खर्चे का पता भी होना चाहिए और एक conceptual mind में भी पता होना चाहिए हमें के सर यह खर्चा यहां से related है तो इसके यहां देगे हां जी बताईए अब rent common पढ़ रहा है एक question आया सर सिर्फ rent बोला है rent तो सर factory का भी हो सकता है normally यहां पे कुछ जगह पर assumption लेंगे वो मैं assumption बता रहा हूँ अभी क्या क्या लेंगे rent office का भी हो सकता है factory का भी हो सकता है लेकि normally factory को rent पे लिया नहीं जाता normally क्योंकि factory पता है किस area में होता है ऐसे area में होता है जहां पे दूर दूर तक पूरा खाली होता है और ऐसा area जहां पे कोई सुभीदा ना हो और खाली हो वहां की जमीन अकसर क्या होती है हमेशा बहुत सस्ती जमीन होती है तो जब जमीन बहुत सस्ती है तो ऐसे situation में वो rent पे लेंगे या खुदी खरीद लेंगे खुद ही खरेद लेंगे तो इसलिए अगर rent बोला जाए तो आपका हमेशा किसका consider करना है office का लेकिन अगर specify कर दे factory rent तब तो यहीं का माना जाएगा ठीक है ना इसके बाद एक मैं बात कर रहा हूं समान कहां से बिक्षेगा बताओ factory में से बिक्षेगा या office में से बेचने को word बोलते है ट्रेडिंग ट्रेडिंग का मतलब basically होता है वेपार तो ट्रेडिंग तो जब कभी भी office से समान को बेचा जाएगा तो एक trading expense भी होता है तो sir trading expense की अगर मैं बात करूँ तो कहां का मानना हमेशा office का मानना नाम से लगता है कि sir trading expense है तो trading expense होगा हमारा कहां का sir trading expense होगा हमारा trading account से related factory का लगता है लेकिन वो हमेशा कहां का मानना है आपने office का मानना है यहां तक समझ में आ रही है बात आपको same rent का भी मैंने बता दिया जब rent के आगे कोई clarity ना हो तो क्या मानोगे आप office का rent मानके उसको खदम करोगे तो हम account बनाएंगे अभी laser भी सीखेंगे कि क्या क्या रहेगा तो हमने सीख लिया direct expense और indirect expense में क्या difference आपको पता चलिए यहां पे direct में क्या difference है और indirect balance sheet तो हम बाद में देखेंगे तो पहले यहां तक कोई दिक्कत कोई परिशानी दो खर्चे में डिवाइड कर दिया आप mind में जब कभी भी कुछ ऐसा खर्चे आ जाए तो दिमाग में सोचना कि वो factory के अंदर हो रहा है या फिर factory के बाहर office में हो रहा है आप सभी को भी इसी तरीके से बनाना होगा चलिए सबसे उपर लिखेंगे ट्रेडिंग अकाउंट या हम common लेखे चलेंगे trading and profit and loss नीचे लिखेंगे हम for the year ending date सबसे पहले यहां लिखना है two opening stock सारी information आपको question में given होगा कुछ भी find नहीं करना होता नॉर्मली इसके बाद लिखना है हमें two purchase purchase को inside क्यों लिखा है क्योंकि purchase पर होगा adjustment और adjustment क्या होता है हम देखेंगे less इसमें से कर देंगे purchase return सर पर्चेस return का एक और नाम है क्या नाम है purchase return का एक और नाम है return outward पर्चेज रिटन का एक और नाम है रिटन आउटवर्ड इसके बाद हम यहाँ पर लिखेंगे और भी सारे के सारे अभी मैं ट्रेडिंग बना रहा हूं तो डारेक्ट एक्समेंस यानि वेजिस और क्या हो सकता है सर वेजिस के अलाबा हो सकता है हमारा आपका हो सकता है फ्रेट के साथ कैरिज भी हो सकता है सर और क्या हो सकता है यहां पर पावर और क्या हो सकता है आपका ओक्टरी एंड एक्सेक्टरा और भी बहुत सारी चीजे हो सकती है लेकिन मैं यहां दिखाने गा बाई साइड में लिखना है आपने सेल्स और सेल्स पर अडजिस्मिन्ट होगा सर लेस सेल्स रेटर्न हांजी बोर्ट पर ध्यान दीजिए इसका एक और नाम है रिटर्न इनवर्ड आप लोग का एक्साम का थोड़ा सा डेट सडियूल हुआ है एक्साम आपका मार्च में नहीं है फैब में मार्च है ठीक है उसका ध्यान दखना फैब में मार्च है बाकि जितने भी सब्जेक्ट है हर बच्चों को बोलूगा जैसे भी तैयारी होती है बहिए कर लो स्टार्ट स्रिफ और स्रिफ दिसंबर, दिसंबर में भी हमारे साथ दिन निकल चुके हैं मैं दस दिन मान के चलू तो बीस दिन दिसंबर में और जन्वरी तो हमें स्लेवर्स थोड़ा सा फास्ट खीचना पड़ेगा तो उसके अक्रडिंग ही मैं लेके चलूँगा तो आपकी भी responsibility के ऐसा छोड़ना मत के exam आएगा तो हम revision कर लेंगे या exam आएगा तो तयारी कर लेंगे उस time पर कुछ नहीं होगा, revision करने का मौका मिलेगा तो definitely करेंगे और ऐसा भी हो सकता है कि revision करने का मुझे मौका ना मिले उसी के हिसाब से अभी notes वगरा सब तयारी करके चलना है आपको, क्योंकि time कम है, syllabus ज्यादा है, by closing, sir closing stock अभी पहले chapter हम start कर रहे हैं, अभी starting है, तो अभी ज्यादा जल्द बाजी नहीं कर रहा है, मैं अभी तीन दिन alternate लूँँगा, जैसे ही 15-20 दिन एक बार एक chapter में हम आ जाएंगे, तो शायद मैं सुभह साम की class regular basis पे लगाऊँगा, ताकि आपका syllabus complete हूँ सुभह साथ बजे की रही, अब देखो, syllabus खतम करने के लिए कुछ तो करना पड़ेगा अरे college देखेंगे वो तब provision चुट्टियां भी पड़ेगी न आपकी उसमें तो सर, यहाँ पे आप ध्यान दीजिए, यह क्या है हमारा trading account और trading account के अंदर से जो निकलेगा हमने क्या देखा सर, trading account से जो result आता है वो आता है यहाँ तो gross profit, gross loss तो अब हमने trading account का format तयार कर लिया है, अगर इस side निकल के आया, तो होगा हमारा gross और त्रिफ gross profit नहीं लिखना है, इसके आगे TF लिख रहा हूँ, transfer to profit and loss यानि gross profit को transfer कर दो, और अगर in case इधर निकला तो उसे बोलेंगे gross, loss और उसे transfer करेंगे उसे भी पी एंडल में अगर हमारा निकला gross profit तो transfer हो जाएगा इधर by gross profit अगर निकला gross loss तो to transfer हो जाएगा gross loss यानि आप ध्यान दीजिए, transfer की अगर मैं बात करूँ ना, तो transfer कैसे हो रहा है, ये वाला हिस्सा इधर जा रहा है और ये वाला हिस्सा इधर आ जाएगा, बड़ी सीधी सी बात है, अगर transfer की हम बात करें तो ठीक है, अब सर यहाँ पे सारे खर्चे, basically P&L है, इधर सारे खर्चे लिख रहे हैं तो अब ये वाला जो हिस्सा था ना, इतना area ये trading के लिए reserve है, अब इसके नीचे का काम होगा सारा P&L और आपको पता है P&L में कौन से खर्चे लिखने हैं, बताईए, सारे indirect expense, जैसे कि मैं लिखूँ स्रिफ salary, discount, sundry expense, sir, और क्या हो सकता है, interest, और क्या हो सकता, electricity bill, और क्या हो सकता है sir, मैं नोटिंग के बाद proper timing दूँगा, अभी सिर्फ नोटिंग करिए, electricity bill के साथ और क्या हो सकता है sir, bed dates, और क्या हो सकता है sir, depreciation, और क्या हो सकता है sir, water bill, और हो सकता है, हमारा rent, और क्या हो सकता है, legal charge, और क्या हो सकता है sir, repair, और क्या हो सकता है, carriage outward, और क्या हो सकता है, commission, और sir, इस side बड़े कम income होते हैं, जैसे commission, जैसे discount, जैसे interest, जैसे provision, जैसे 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 बात करें, इस तरीके से हमारा P&L देखे यहाँ पर हमने खर्चा लिखा ट्रेडिंग और नीचे P&L अगर इधर से आंसर निकलता है हमारा जो भी आया आंसर उसे हम भीजेंगे 2 इसे लिखेंगे net और इधर से निकला तो by net और सर इस net profit, net loss को यहीं नहीं लिखना है इसे transfer करेंगे to capital और इसे transfer करेंगे to यह हमारा पूरा का पूरा है trading और P&L का एक format इसके बाद लगे हाँ तो हम balance sheet का भी देखेंगे noting करने के लिए मैं proper time दूँगा अभी चिंता मत परो सिर्फ आपको concept के focus करना है चलिए सर balance sheet अभी बताएंगे रुख जाईए depreciation भी मैंने लिखाए देखू इस साइड लिखते हैं liability और इस साइड asset यहाँ पर balance sheet as it और date आजाएगा सर यहाँ क्या क्या आने वाला है इधर सबसे पहले आएगा capital और capital में plus हो जाएगा net profit minus हो जाएगा net loss अगर है तो minus हो जाएगा drawing तो यह कुछ point आपको ध्यान रखना है कि इन चीजों को plus करना है और इन चीजों को minus करना है इसके बाद इस side में liability जैसे bank loan bank loan जैसे creditor जैसे bills payable जैसे advance income जैसे outstanding इस side में assets आजाएगा जैसे land and building land and building के साथ साथ देखा जाएगा तो फरनीचर machinery cash bank a balance stock debtor बी आर प्री पेइड एक्सपेंस गुडविल और फाइनली ये दोनों साइड हमारा और भी सारी चीज़ें हो सकती है बट मैंने इतना ही लिखा है दोनों हमारा एक्वल आजाएगा तो ये हमारा है बैलिंशीट से तो एक बार फटा फट से हलाकि मैं आपका एक टेलिग्राम पे आपको कल वाटसप आजाएगा और ये जितने भी मैं क्लास नूट करूँगा वो PDF के फॉर्मेट में आपको मिल जाएगा क्लास में भी नूट करना है आपको और ये नूट आपको PDF के फॉर्मेट में नेक्स क्लास के अंदर मिल जाएगा जो कि आपके नोट करने है कई बार हाँ टेलिग्राम का लिंक दूँगा एक चैनल बनाऊँगा और वहीं पर मिलेगा ठीक है जिससे कि आपका कई बार मैं कुश्चन कराऊं मुझे दो कुश्चन कराना है जैसा भी नोटिंग करने अभी होगा लाइव सेक्शन में भी होगा जिसे आप जितनी मर्जी बार उतनी बार रिवाइज करके देख सकते हैं जो बच्चे लाइव में है चलिए अब फटा फट से एक पर आप नोटिंग चालू कर ये थोड़ा सा झालू